अब ये कोई नहीं कहेगा कि आने वाले दिनों में लोकसभा चुनाव होने वाले हैं, क्योंकि अब तारीखें याद करने का टाइम है। वो तारीखें जो फैसला करेंगी 130 करोड़ हिंदुस्तानियों के अगले पांच साल के भविष्य का। नमस्कार, मेरा नाम है अक्षय गौड़ और आप देख रहे हैं Utkarsh Classes का यूट्यूब चैनल। 10 मार्च की शाम nirvachan aayog द्वारा बुलाई गई प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान हुआ तारीखों का। मोटे तौर पे समझा जाए तो 11 अप्रैल से लेकर 19 मई तक सात चरणों में मतदान होगा और 23 मई को मतगणना होगी। पहला चरण 11 अप्रैल को, दूसरा चरण 18 अप्रैल को, तीसरा चरण 23 अप्रैल को, चौथा चरण 29 अप्रैल को, पांचवा चरण 6 मई को, छठा चरण 12 मई को और सातवां चरण 19 मई को होगा। आखिरी चरण के ठीक चार दिन बाद यानी 23 मई को मतगणना होगी और शाम होते होते साफ होने लगेगा कि जनता जनार्दन किसको अपना जनादेश सौंप चुकी है। इन सब बातों के बीच कई सवाल मन में उठते हैं, अगर नहीं उठते तो उठने चाहिए। पहला सवाल, चुनाव अभी क्यों? तो जवाब साफ है। कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 81 यानी कि 81 में लोकसभा का वर्णन किया गया है और इसे पार्लियामेंट का एक अभिन्न अंग बताया गया है। 3 जून 2019 को 16वीं लोकसभा का कार्यकाल समाप्त होगा और कानून के हिसाब से इससे इससे पहले 17वीं लोकसभा का गठन होना जरूरी है। और गठन कैसे होगा? जवाब साफ है, चुनाव से होगा। कितनी सीट्स पर लोकसभा चुनाव होंगे? तो चुनाव तो 543 सीटों पर होंगे। हालांकि लोकसभा में कुल 545 सीट होती हैं, पर उनमें से दो सीधे राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत यानी नॉमिनेटेड होती है और वो एंग्लो इंडियंस के लिए आरक्षित होती हैं। साथ साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुख्य निर्वाचन आयुक्त श्री सुनील अरोड़ा ने यह भी बताया कि इन लोकसभा चुनाव के साथ साथ चार राज्य सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा में विधानसभा चुनाव भी होंगे। तो अब क्या 11 मार्च से लग चुकी है आचार संहिता, यानी कि नियमों का वो पुलिंदा जो किसी भी राजनीतिक दल या उम्मीदवार को कई तरह से बाध्य करता है। तो क्या लिखा है आचार संहिता के नियमों में? एक आदर्श आचार संहिता के तहत चुनाव के दौरान कोई भी मंत्री सरकारी दौरे का इस्तेमाल चुनाव के लिए नहीं कर सकता। सरकारी संसाधन जैसे कि उसका भवन, उसका वाहन चुनाव या किसी पार्टी के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। यहां तक कि कोई भी सत्ताधारी नेता अगर किसी पार्टी आ, किसी पार्टी का जुलूस निकालता है या कोई बैठक करता है तो उसे chunav aayog से परमिशन लेनी होती है। सभा का स्थान व समय की पूर्व सूचना पुलिस प्रशासन को देनी होती है। कोई भी पार्टी या उम्मीदवार ऐसा कोई काम नहीं कर सकता, ऐसा कोई भाषण नहीं दे सकता जिससे धार्मिक या भाषाई समुदायों के बीच मतभेद बढ़े या घृणा फैले। मत पाने के लिए रिश्वत देना, मतदाताओं को परेशान करना भारी पड़ सकता है। व्यक्तिगत टिप्पणियां करने पर भी chunav aayog कार्रवाई कर सकता है। यानी कि बुराई करो, जी भर के करो, पर पार्टी की नीतियों पर, उसके इतिहास पर, पर व्यक्ति विशेष किसी प्रकार की टिप्पणियों से बचना होगा। अनुपति, अनुमति के बिना किसी दीवार या भूमि का उपयोग नहीं हो सकता। chunav aayog एक पर्यवेक्षक यानी कि सुपरवाइजर की नियुक्ति करेगा जो सभी उम्मीदवारों की हरकतों और भाषणों पे निगरानी रखेगी। खैर, ये तो हर बार होता आया है, पर इस बार नया क्या है? 10 मार्च की शाम हुई इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में सुनील अरोड़ा की जिस बात ने सबसे ज्यादा ध्यान खींचा वो थी उनकी सोशल मीडिया पर कही बात। पिछले कुछ साल में सोशल मीडिया चुनाव प्रचार का मुख्य मंच बन गया है। सुनील अरोड़ा ने बताया कि राजनीतिक दलों और उम्मीदवारों के सोशल मीडिया हैंडल्स जैसे कि उनका एफबी अकाउंट, ट्विटर अकाउंट और यूट्यूब चैनल पे कुछ भी कंटेंट डालने से पहले उन्हें media certification and monitoring committee से सर्टिफिकेट हासिल करना होगा और इसका थोड़ा बहुत असर आप पर और मुझ पर भी होगा, क्योंकि इनके वेरीफाइड अकाउंट्स के अलावा इनके बहुत सारे फेक अकाउंट्स भी हैं जो आपके और मेरे जैसे लोग चलाते हैं। या आ, इसके अलावा अगर आप अपने और आ, अपने अकाउंट्स पे भी कुछ ऐसी सामग्री डालते हैं जो आचार संहिता का उल्लंघन करती है तो आप भी आ, उस कानून के दायरे में आते हैं और शायद आप पर भी एफआईआर हो सकती है अगर इस मामले को गंभीर पाया जाए। खैर, यह आचार संहिता चुनाव से केवल 48 घंटे पहले ही लगती है। अगर कुछ आपत्तिजनक इंटरनेट के किसी प्लेटफॉर्म पे पाया जाता है तो उसे दो या तीन घंटे में ही chunav aayog कुछ ऐसे पहले से मापदंड रखेगा, कुछ ऐसे एफर्ट्स करके रखेगा कि ये दो तीन घंटों में ही उन प्लेटफॉर्म से हट जाए। और एक मुख्य बात, nirvachan aayog ने सेना या जवानों का जिक्र अपने विज्ञापनों में नहीं करने के निर्देश भी राजनीतिक दलों को दिए हैं। और जाने से पहले मेरा गुरु ज्ञान, चुनाव की तारीखों के बीच कई त्योहार आएंगे। रमजान का पाक महीना होगा, अक्षय तृतीया होगी, शादियों का सीजन होगा और भी कई छोटे मोटे अलग अलग धार्मिक और क्षेत्रीय त्योहार भी होंगे। पर याद रखिएगा, 90 करोड़ लोगों का लोकतांत्रिक देश है ये। खैर, देश तो 130 करोड़ लोगों का है, पर इस बार चुनाव में 90 करोड़ लोग होंगे जो चुनाव दे सकते हैं। साथ ही साथ डेढ़ करोड़ नए वोटर्स होंगे जो इस बार पहली बार अपना वोट दे रहे होंगे। तो 90 करोड़ के विश्व के सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश में चुनाव से बड़ा कोई त्योहार नहीं और वोट देने से बड़ा कोई ईदी और कोई उपहार नहीं। तो जश्न मनाइए विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र होने का, वोट दीजिए ताकि राष्ट्र निर्माण में आपकी भी हिस्सेदारी हो। अगर आप हमारा ये यूट्यूब वीडियो पसंद करते हैं तो इसे लाइक कीजिए और इसे शेयर कीजिए। अगर आप उत्कर्ष से नए-नए जुड़े हैं तो हमारे पेज को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
Click on the subscribe button to subscribe to our channel.
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
Download eUtkarsh app from Google Play Store. eUtkarsh app is one-stop solution for your competitive exam preparation with lots of unique and amazing features like create your own custom test, add YouTube videos in app library, add web reference link. For quick revision, make your own custom flashcards. For each chapter, you can give online test and analyze your performance. So download eUtkarsh app now.